नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn News Today चैनल पर हार्दिक स्वागत है। लगातार इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास किया जाता है। उसी क्रम में आज की सबसे बड़ी खबर के बारे में बात करेंगे। आपको मालूम होगा, जब उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग में अध्यक्ष की चर्चा नहीं थी, तभी मेरे द्वारा आपको बता दिया गया था कि सितंबर के प्रथम पखवाड़े यानी कि 15 सितंबर के पहले एक बैठक होगी, दूसरी बैठक 15 सितंबर के बाद होगी। आपको यह भी मालूम होगा, मैंने कहा था कि पहली बैठक में कुछ विशेष नहीं होने वाला है। 15 सितंबर के बाद जो बैठक होगी उसमें भर्ती परीक्षाओं से संबंधित निर्णय लिए जाएंगे। तब उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष की चर्चा नहीं थी, किसी को इस बात की जानकारी नहीं थी कौन अध्यक्ष बनेगा। आप सोच लीजिए कितनी सटीक जानकारी मैं आपको देता हूं। अभी साथ ही दिखाऊंगा किन किन बिंदुओं पर बैठक होने वाली है और कौन से बड़े निर्णय होने वाले हैं। अब तक की सबसे बड़ी खबर देखने के लिए वीडियो को लाइक शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो पहली खबर से शुरुआत करते हैं। पहली खबर है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर। इलाहाबाद हाई कोर्ट की डबल बेंच का आदेश लागू करने के लिए आंदोलन कर रहे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों का प्रयास रंग ला रहा है। कैबिनेट मंत्री ओपी राजभर व जिला प्रशासन की ओर से शनिवार को आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को मुख्यमंत्री से मुलाकात कराने का आश्वासन दिया गया है। इसके लिए अभ्यर्थियों से प्रतिनिधिमंडल का नाम भी मांगा गया है। वहीं शुक्रवार को अभ्यर्थियों ने मंत्री संजय निषाद के आवास का घेराव किया। अभ्यर्थियों का नेतृत्व कर रहे अमरेंद्र पटेल ने बताया कि आंदोलनरत आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शनिवार देर शाम गोरखपुर में मुलाकात करेंगे। अब मुलाकात में क्या होता है, कौन से आदेश दिए जाते हैं, इन अभ्यर्थियों के समस्या का समाधान हो पाता है या नहीं, यह देखने वाली बात होगी। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और दे दूं, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा 2023 पेपर लीक प्रकरण को लेकर 12-12 लाख रुपए में पेपर पढ़ाने वाले दो गिरफ्तार। आपको बताना चाहता हूं, ये सब दलाल हैं। कौन है? दलाल हैं। आर ओ आर ओ यानी कि समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी व सिपाही भर्ती पेपर लीक मामले के मास्टरमाइंड राजीव नयन मिश्रा के दो साथियों को एसटीएफ ने बृहस्पतिवार को देर शाम कीड़गंज के घोष स्वीट के पास से गिरफ्तार किया है। आरोपियों ने सिपाही भर्ती परीक्षा 2023 के अभ्यर्थियों को पेपर पढ़ाने के लिए 12-12 लाख रुपए में डील की थी। सोचिए कितना बड़ा घपला था। इस घपले का खुलासा ना होता, पेपर लीक की घटना का जांच ना होता, इतना हंगामा ना होता अभ्यर्थियों के द्वारा, तो यह भी परीक्षा रद्द नहीं होती। लेकिन परीक्षा को रद्द करके दोबारा परीक्षा कराई गई है। कटाफ के बाद पता चलेगा इस परीक्षा का परिणाम क्या रहा।
एक बड़ी अपडेट मैं आपको और दे दूं, प्रयागराज रीजन में 131 परिचालकों की होगी भर्ती। यूपी रोडवेज प्रयागराज रीजन में आउटसोर्सिंग पर 131 परिचालकों की भर्ती करेगा। क्षेत्रीय प्रबंधक एम के त्रिवेदी ने बताया है कि इसके लिए वेबसाइट के माध्यम से 7 से 14 सितंबर तक आवेदन करना होगा। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और देना चाहता हूं जिसके संबंध में आपको जानकारी होना आवश्यक है। एनएचएआई में पूर्व इंजीनियर भर्ती होंगे, यह भी बड़ा अपडेट है। एक बड़ी अपडेट और, आरओ आरओ पेपर लीक में दो और आरोपी गिरफ्तार, जिसके संबंध में मेरे द्वारा अभी आपको बताया गया है। पुलिस में भी संलिप्त थे और आरओ आरओ परीक्षा में भी संलिप्त थे। पीसीएसजे को लेकर बड़ी अपडेट मैं आपको दे दूं। पीसीएसजे को लेकर जो अपडेट सामने निकल कर आया है, लोक सेवा आयोग की पीसीएसजे 2022 परीक्षा का अंतिम संशोधित परिणाम जारी करने के मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सवाल उठाया है। कोर्ट ने आयोग से हलफनामा दाखिल कर उत्तर पुस्तिकाओं के मिलान और पुनः मिलान कर संशोधित परिणाम जारी करने की पूरी प्रक्रिया की जानकारी मांगी है। इसके साथ ही इस मामले में प्रदेश सरकार को भी अपना नजरिया स्पष्ट करने का निर्देश दिया है। संशोधित परिणाम में पूर्व पिछले साल घोषित परिणाम में चयनित हुए दो अभ्यर्थियों को चयन से बाहर कर दिया गया है तथा दो नए अभ्यर्थियों के चयन की संस्तुति की गई है, जिसके संबंध में चैनल के माध्यम से पहले भी आपको बताया गया है। बदले गए थे पेपर, पीसीएस की कापियां, ये सभी को मालूम है। तो आयोग के द्वारा अभी तक यह स्पष्ट नहीं किया गया है, उसी पर जो है कोर्ट ने जवाब मांगा है। स्टाफ नर्स के 120 पद घटे हैं, 180 पदों के लिए परीक्षा कल होगी। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है, स्टाफ नर्स आयुर्वेद के लिए रविवार को होने जा रही लिखित परीक्षा में पदों की संख्या 300 से घटकर 180 हो गई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के परीक्षा नियंत्रक हर्षदेव पांडे की ओर से शुक्रवार को इस संबंध में विज्ञप्ति जारी की गई है। आयोग ने 4 सितंबर 2023 को 300 पदों यानी कि महिला के दो सौ बावन और पुरुष के 48 पदों भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया था। देखिए, जब नोटिस जारी होता है तो उसमें साफ-साफ लिखा होता है कि पदों की संख्या घटाई या बढ़ाई जा सकती है। अगली अपडेट एसएससी की है, कर्मचारी चयन आयोग की है। कर्मचारी चयन आयोग ने combined higher secondary level exam 2024 के टीयर वन का परिणाम शुक्रवार को जारी कर दिया है। 1 से 11 जुलाई तक आयोजित कंप्यूटर आधारित टीयर वन की परीक्षा में इकतालीस हज़ार चार सौ पैंसठ अभ्यर्थी सफल हुए हैं।
अगली खबर उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग की है। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग की सबसे बड़ी खबर है और सभी को पता है कि 15 सितंबर के बाद जो भर्ती परीक्षाओं से संबंधित बैठक होने वाली है, उसके संबंध में इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले बताया गया था। दो बैठक का जिक्र किया गया था। एक बैठक हो चुका है जो कि Kriti pandey के द्वारा जब ज्वाइनिंग की गई, जब कार्यभार ग्रहण किया गया तब बैठक की गई और एक बैठक मेरे द्वारा बताया गया था कि 15 सितंबर के बाद होगा। हमने कहा था उसमें एजेंसी को लेकर, भर्ती परीक्षाओं को लेकर निर्णय लिया जाएगा। उसी में कैलेंडर को लेकर निर्णय लिया जाएगा कि कैलेंडर में किन किन भर्तियों का जिक्र होगा। यह भी मेरे द्वारा बताया गया था। अगर आपको विश्वास नहीं तो पिछला वीडियो सारा उठाकर देख लीजिए। हर एक जानकारी सबसे सही और सटीक इस चैनल के माध्यम से दी जाती है। अगर मेरे द्वारा ऐसा बताया गया हो, मेरे द्वारा 15 सितंबर के बाद बैठक की जानकारी दी गई हो, तो एक लाइक आप ज़रूर करिएगा ईमानदारी से, अगर आपका ईमान और ईमानदारी बची हो, और वीडियो को शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पूरी बातों को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि पूरी बात समझाने में दो से चार मिनट का समय लग सकता है। प्रदेश के सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के, प्राचार्य के, aided junior high school, high school व इंटर कॉलेजों में शिक्षकों, प्रधानाचार्यों से लेकर उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा के आयोजनों को लेकर जल्द निर्णय होने की संभावना है। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग की ओर से नवनियुक्त अध्यक्ष प्रोफेसर Kriti pandey ने सभी बिंदुओं पर समितियां गठित कर रिपोर्ट मांगी है। रिपोर्ट मिलने के बाद शासन से अनुमोदन के लिए आगे की कार्रवाई की जाएगी। आप लोग यहां पर ध्यान से देखिएगा कि मेरी बात सही साबित हुई या नहीं। यहां पर लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग की अगली बैठक काफ़ी महत्वपूर्ण होने जा रही है। एक सप्ताह से लेकर दस दिनों के भीतर कमेटियों की रिपोर्ट आ जाएगी, जिसे बैठक में रखा जाएगा। इसके बाद लंबित और नई भर्तियां होंगी, कैसे होंगी, कब होंगी, इसका खाका तैयार होने के साथ चयन प्रक्रिया को तेजी से आगे बढ़ाने की बात कही जा रही है। तो देखिए दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको बता दिया गया था, मेरे द्वारा आपको जो भी जानकारी दी गई थी वह सबसे सही और सबसे सटीक थी। अब ईमानदारी से कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मेरे द्वारा जो आपको बताया गया था, क्या इस तरह की जानकारी किसी चैनल के माध्यम से दी गई थी? आप ईमानदारी से बताइएगा, क्योंकि अगर आपका ईमान बचा होगा, आप यूट्यूबर नहीं होंगे, सच्चाई का साथ देते होंगे, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि 15 सितंबर के बाद भर्ती परीक्षाओं से संबंधित अगर किसी चैनल ने जानकारी दी हो तो बताइएगा। सबसे पहले इसी चैनल ने दी थी और किसी चैनल के बस की बात नहीं थी। हवा हवाई बातें करना आसान है, लेकिन सत्यता के साथ आपको जोड़ना आसान नहीं है। साथ साथ मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि जो 10 से 11 दिनों के भीतर रिपोर्ट आने की उम्मीद है, इसी महीने आयोग की बैठक में प्रस्तावित है, उसमें रिपोर्ट रखी जाएगी। मीडिया संघ वार्ता में अध्यक्ष प्रोफेसर Kriti pandey ने बताया कि बैठक में हुए निर्णय के अनुसार आगे की कार्रवाई की जाएगी, जरूरत पड़ी तो कानूनी सलाह भी ली जाएगी। इधर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर डीएलएड छात्रों का सिविल लाइंस में पत्थर गिरजाघर के पास धरना प्रदर्शन किया गया। दूसरे दिन शुक्रवार को भी यह धरना जारी रहा। छात्रों ने भर्ती शुरू करने के लिए शिक्षक दिवस पर धरना शुरू किया गया था। इस बाबत पांच छात्रों का प्रतिनिधिमंडल शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष से मिला। धरने की अगुवाई कर रहे रजत सिंह का कहना था कि आयोग के अध्यक्ष ने जल्द भर्ती करने का आश्वासन दिया है, लेकिन वे इससे संतुष्ट नहीं है। रजत का कहना था कि एक सप्ताह में मांग पूरी नहीं हुई तो महाधरना शुरू किया जाएगा। धरना देने वालों में सनी सिंह, सुभाष यादव, मुकेश, मुकेश कुमार इत्यादि लोग मौजूद थे। मैं आपको बताना चाहता हूं तो 2025 से पहले नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं आने वाली है। अगर दो चरणों में भर्ती की गई, फिर मैं रिपीट करना चाहता हूं, अगर दो चरणों में भर्ती की गई तो पहली भर्ती मई के पहले आएगी और दूसरी भर्ती 2025 के एंड या फिर 26 में आएगी। और मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं, एक चरण में अगर भर्ती की गई तो मई के बाद ही आने की संभावना दिख रही है। तो दोस्तों, सबसे सही और सबसे सटीक जानकारी अगर आपको किसी चैनल के माध्यम से मिलता है, आपको बताया जाता है, समझाया जाता है, तो इसी चैनल के माध्यम से इसको मानिए आप। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।